डियर स्टूडेंट, मैं विद्यासागर और आप देख रहे हैं vsk vidyasagar singh channel. तो देखिए, आज के वीडियो में हम बताएंगे गोधूलि पाठ से, यानी पाठ 12 शिक्षा और संस्कृति। तो देखिए, इस वीडियो में हम सबसे पहले आप लोगों के लेखक के परिचय, यानी जो महात्मा गाँधी के लेखक हैं, इस इनके बारे में परिचय बताएंगे, उसके बारे में इस पाठ के बारे में बताएंगे, उसके बारे में उसके बाद आपको क्वेश्चन आंसर बता देंगे जो कि आप लोगों की परीक्षा में आता है और आने वाला है। तो चलिए इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए और अभी मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो नीचे लाल कलर का बटन दिया गया है, उसके दबा कर फटाफट Subscribe कर लीजिए और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। और हाँ, ये वीडियो अपने दोस्त के पास जरूर शेयर करिएगा व्हाट्सएप या फेसबुक के द्वारा। तो चलिए हम लोग जान लेते हैं लेखक के जीवन परिचय, यानी लेखक हैं महात्मा गाँधी। राष्ट्रपिता महात्मा गाँधी का जन्म 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में पोरबंदर गुजरात में हुआ था। उनके पिता का नाम करमचंद गांधी, माता का नाम पुतलीबाई था। उनकी प्रारंभिक शिक्षा पोरबंदर और उसके पास हुई। 4 दिसंबर 1888 को वे कल वकालत की पढ़ाई के लिए university college London university London गए। अठारह सौ तिरासी ईस्वी में कम उम्र में ही उनका विवाह कस्तूरबा से हुआ, जो स्वाधीनता संग्राम में उनके साथ साथ कदम से कदम मिलाकर चली। गांधी जी के जीवन में दक्षिण अफ्रीका वर्ष अठारह सौ उनहत्तर, अठारह सौ तिरानवे से उन्नीस सौ चौदह के प्रवास एवं ऐतिहासिक महत्व है। वही उन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ अहिंसा का पहला प्रयोग किया। 1915 ईस्वी में महात्मा गाँधी भारत लौट आए और स्वाधीनता संग्राम में कूद पड़े। आज़ादी की लड़ाई में उन्होंने सत्य का प्रयोग किए। अहिंसा और सत्याग्रह उनका सबसे बड़ा हथियार था। उन्होंने स्वराज की मांग की, अछूतोद्धार का काम किया, सूर्योदय का कार्यक्रम चलाया, स्वदेशी का नारा दिया, समाज में व्याप्त ऊंच नीच जाति का भी विभेद भाव को मिटाने की कोशिश की और अत्यंत अंग्रेजों की गुलामी से भारत की आज़ादी दिलाई। देखिए महात्मा गाँधी की रचनाएं, तो महात्मा गाँधी किन किन पाठ को यानी किन किन पुस्तकों की रचना की है। तो महात्मा गाँधी को रविन्द्रनाथ टैगोर ने महात्मा गाँधी कहा। महात्मा गाँधी रविन्द्रनाथ टैगोर ने कहा था कि महात्मा हैं। उन्हें बापू, राष्ट्रपिता आदि कहकर कृतज्ञ राष्ट्र याद करता है, यानी हमारे राष्ट्र जो पूरे देश है, बापू कहकर उन, उन्हीं को याद किया जाता है। गांधी जी हिंद स्वराज सत्य के साथ मेरे प्रयोग आदि पुस्तकें लिखी। इन्होंने हरिजन यंग इंडिया आदि पत्रिका भी संपादित की। उनका पराजीवन राष्ट्र के प्रति समर्पित था। उन्होंने शिक्षा, संस्कृति, राजनीति तथा सामाजिक एवं आर्थिक पक्षी पर खूब लिखा और उनके प्रयोग के द्वारा भारतवर्ष को फिर आर्थिक पक्षों पर फिर एक उन्नत एवं गौरवशाली राष्ट्र बनाने की कोशिश की। देखिए, निधन, गांधी जी के निधन के बारे में जान लीजिए, यानी मृत्यु 30 जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस ईस्वी में नई दिल्ली में नाथूराम गोडसे ने उनकी हत्या कर दी। गांधी जी की स्मृति में पूरा राष्ट्र 2 अक्टूबर को इनकी जयंती मनाया जाता है, यानी गांधी जयंती 2 अक्टूबर को मनाई जाती है इनके जन्म पे। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनके जन्म दिवस को अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है और एक दिवस मनाया जाता है अहिंसा दिवस, यानी लड़ाई झगड़ा नहीं करने का दिवस। उस दिन लड़ाई झगड़ा कोई नहीं करता है, नहीं करना चाहिए पूरे राष्ट्र को, पूरे विश्व को, पूरे दुनिया को। तो चलिए हम लोग पाठ परिचय के बारे में जान लेते हैं। प्रस्तुत पाठ शिक्षा और संस्कृति में हरिजन और यंग इंडिया जैसे ऐतिहासिक पात्रों को अग्रलेखों में संकलित संपादित महात्मा गांधी के विचार प्रस्तुत है। इसमें गांधी जी के क्रांतिकारी शिक्षा दर्शन के अनुरूप जीवन में उपयोगी व्यापारी के दृष्टिकोण तथा विचार है। इससे मनुष्य को नैतिक विकास की प्रेरणाएं मिलती है और मन, बुद्धि तथा शरीर की संतुलन परिष्कार होता है। गांधी जी के शिक्षा और संस्कृति की संबंधी परिकल्पना न तो संवैधानिक है और न ही जटिल और पुस्तकीय, बल्कि हमारे दैनिक जीवन व्यवहार से जुड़ी हुई है। देखिए, गांधी जी की जो रचना है शिक्षा और संस्कृति, केवल पुस्तक में लिखने पढ़ने के लिए और क्वेश्चन याद करने के लिए नहीं है, जो हमारे जीवन में उसको अपनाना चाहिए, यानी जीवन में धारणा करना चाहिए, उसके लिए भी है। तो चलिए हम लोग जानते हैं शिक्षा का जीवन का संबंध। शिक्षा का जो जीवन में संबंध होता है उसी के बारे में जानते हैं। गांधी जी के विचार हमारे जीवन में आज भी उपयोगी है, व्यापारी व्यवहारिक के दृष्टिकोण से पूर्ण है। इसके द्वारा प्रतिपादित एवं सुझाव गए विचार आज भी बल प्रदान करते हैं, आत्मिक एवं बौद्धिक विकास की सहायक है, मानसिक एवं शारीरिक संतुलन कायम रखते हुए नैतिक विकास के लिए प्रेरणाप्रद है। गांधी जी द्वारा शिक्षा और संस्कृति के बारे में जो परिकल्पना प्रस्तुत की गई है वह केवल सैद्धांतिक ही नहीं, जटिल और पुस्तकीय भी नहीं, बल्कि हमारे साधारण दैनिक जीवन व्यवहारिक रूप से गहरे अर्थों से जुड़ी हुई है। अहिंसा और प्रेम का महत्व। अहिंसा और प्रेम के रास्ते ही हम सामाजिक बुराइयों और विजयी पा सकते हैं, यानी बुराइयों पर और अधर्मों पर हम विजयी पा सकते हैं केवल अहिंसा और प्रेम से। अहिंसा माने लड़ाई झगड़ा नहीं करके और प्रेम लगाकर। उन्हीं दोनों हथियारों के बल पर गांधी जी ने टॉल्स्टॉय फार्म और फिनिक्स आश्रम में बच्चों को शिक्षा देने का भरसक कोशिश की थी। बच्चों की प्रारंभिक शिक्षा। लेखक के अनुसार शिक्षा के अब परिभाय बच्चे और मनुष्य के शारीरिक, बौद्धिक एवं आत्मिक गुणों का प्रकट करना आवश्यक होता है, क्योंकि पढ़ने लिखने में कोई आदि अंत नहीं होता है। वह पुरुष और स्त्री को शिक्षा देने में साधनों का सिर्फ एक साधन है। साक्षरता कोई शिक्षा नहीं है, इसलिए लेखक ऐसी शिक्षा प्रारंभ करने का हिमायती हैं जिसमें तालीम में के साथ साथ उत्पादन करने का क्षमता प्राप्त हो सके, क्योंकि इस प्रकार की शिक्षा पद्धति में मस्तिष्क और आत्म का उच्चतम विकास संभव है। इसलिए दस्तकारी का शिक्षा यांत्रिक ढंग से ही नहीं सिखाकर वैज्ञानिक ढंग से भी सिखानी होगी, ताकि बच्चे के प्रत्येक प्रक्रिया के कारण जान सके। इस प्रारंभिक शिक्षा में घरेलू काम के साथ साथ अपना काम आप करना भी शामिल होगा। लेखक का तर्क है कि वर्तमान पीढ़ी के बच्चे का स्वच्छता एवं स्वावलंबन की जानकारी नहीं होती है, इसलिए संगीतमय कवायद के जरिए अनिवार्य तालीम दी जाएगी। लेखक का कहना है कि ग्रामोद्योग द्वारा प्रारंभिक शिक्षा देने के पीछे उनका उद्देश्य है कि यह ऐसी एक शांत सामाजिक क्रांति का अग्रदूत बने जिसमें अत्यंत दूरगामी परिणाम भरे हुए हैं। इसमें नगर और ग्राम के संबंधों में मधुरता आएगी तथा विषाक्त वातावरण दूर करने में मदद मिलेगी। फलतः देहाती जीवन में सुधार होगा, न्यायपूर्ण व्यवस्था को स्थापित होगी, वर्ग युद्ध का अंत हो जाएगा और हर कोई आत्मनिर्भर होगा और विदेशी सामानों पर आश्रित नहीं होना पड़ेगा। इसमें बड़े बड़े विशेषज्ञों की बुद्धि की जरूरत न होने के कारण इस प्रकार की जनधारणा से भाग्य का निपटारा स्वयं उन्हीं के हाथ में रहेगा। तो देखिए, इतनी बड़ी बात गांधी जी ने कितनी पहले कह दी थी, जो कि हम लोग आज हम लोगों के सामने आ रहा है ये ऐसी स्थिति और आगे भी आने वाली है। तो देखिए, शिक्षा का ध्येय चरित्र निर्माण। गांधी जी ने चरित्र निर्माण को शिक्षा का ध्येय माना है। उनका तर्क है कि इससे साहस, बल, सदाचार तथा आत्मोत्सर्ग एवं शक्ति का विकास करने में मदद मिलेगी। यह साक्षरता का ज़्यादा महत्वपूर्ण है। लेखक का यह भी मानना है कि यदि व्यक्ति चरित्र निर्माण करने में सफल हो गया है हो जाता है तो समाज अपना दायित्व स्वयं संभाल लेगा, जिसमें जिम्मेदारी सौंपने की सहायता मिलेगी। देखिए, लेखक का यही कहना है कि कोई भी व्यक्ति को स्वयं अपना काम करने चाहिए, यानी खुद अपने को अच्छा बनाना चाहिए। इसी तरह से सभी व्यक्ति को सोचना चाहिए तो खुद अपने को अच्छा बनाए, अपने को अच्छा बनाने लगेंगे तो आपका समाज, आपका देश, आपका शहर पूरा तरह से अच्छा बन जाएगा। यानी कह सकते हैं अपने जीवन चरित्र अपने जिम्मेदारी अपने यानी अपने आप सौंप लेंगे। बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा, देखिए बच्चों को प्रारंभिक शिक्षा कैसे देनी चाहिए, यानी शुरुआती शिक्षा किस तरह से होना चाहिए। गांधी जी ने कहा था कि इस तरह की शिक्षा पद्धति में मस्तिष्क एवं आत्मा का उच्चतम विकास संभव है। सारी शिक्षा किसी दस्तकारी एवं उद्योगों के द्वारा दी जाए।
गांधी जी ने शिक्षा का मूल्य ध्येय चरित्र निर्माण को माना है। देखिए, चरित्र निर्माण, चरित्र से अच्छा होना चाहिए। पढ़ाई लिखाई तो पढ़ना ही पढ़ना है आपको, दस्तावेज यानी कॉपी कलम के बारे में तो जानना ही जानना है, लेकिन आपके जीवन चरित्र के बारे में जानना अत्यंत आवश्यक है। किताबी ज्ञान से कहीं बढ़कर चरित्र निर्माण का महत्व है। चरित्र निर्माण के बल पर ही सबल स्वच्छ समाज और राष्ट्र का निर्माण संभव है। शिक्षा में अन्य भाषाओं का महत्व है। शिक्षा में अन्य भाषा की क्या महत्व है, महत्व के बारे में हम लोग जान लेते हैं। गांधी जी अपनी भाषा और अपनी संस्कृति के अलावा विश्व की भाषाओं का संस्कृतियों के बारे में जानकारी लेने के एक दूसरे की विशेषताओं के अवगत होने के सलाह देते हैं। वे अनुवाद कार्य पर भी विशेष जोर देते हैं ताकि बिना दूसरी भाषा के सीखे अपनी भाषा का अनुवाद एवं विविध विषयों की जो जानकारी सुगमता से मिल सके। विद्यार्थियों का एक ऐसा वर्ग बने जो अनुवाद कार्य कर रहे करके विकास के सहायक बने। धर्म और संस्कृति के बनने में भी गांधी जी का साफ विचार है। वे धर्म को जेलखाना के रूप में नहीं देखना चाहते। वे ज्ञान विज्ञान और विविध क्षेत्रों में जानकारी के लिए खुला वातावरण चाहते हैं। संकीर्णता के वे विरोधी हैं। अपनी मातृभाषा एवं संस्कृति के प्रति सजग रहना चाहिए, ये गांधी जी ने भी कहा है और मैं भी कह रहा हूँ, आप लोग ध्यान से सुन लीजिए। भारतीय लोगों का कर्तव्य बन जाता है कि वे उदारता एवं स्वतंत्रता के प्रति सजग रहें, अपनी मातृभूमि के संस्कृति के प्रति सजग और अन्य संस्कृतियों एवं विश्व की दूसरी भाषाओं के संचित ज्ञान भंडार को रूबरू हो, यानी रूबरू कराएं या रूबरू खुद हों। भारतीय संस्कृति बहुजातीय एवं बहुधार्मिक है। यहाँ सामंजस्य एवं संस्कृति है। यहाँ दबाव, गुलाम तथा संस्कृति नहीं है, यानी गुलामी वाला संस्कृति यहाँ पे नहीं चलाना चाहिए। तुमको ये संस्कृति माना है, संस्कृति अपने मन से मानिए और अच्छे से मानिए, यानी संस्कार भी हो उसमें। यहाँ प्रेम, त्याग, दया, सत्य, अहिंसा एवं आधारित कल्याणकारी भावनाएं हैं। अतः शिक्षा और संस्कृति के बारे में गांधी जी के विचार बहुमूल्य है। बहुमूल्य यानी सोने और हीरे जैसा उनका बात है। ये सौ परसेंट सही है। आप लोग इस बात को अपने जीवन में जरूर से जरूर प्रयोग करिएगा, ठीक है। नहीं प्रयोग करिएगा तो ये केवल पढ़ने और लिखने वाले पाठ नहीं है। तो चलिए हम लोग इस पाठ से आप लोग का मैट्रिक की परीक्षा में या इंटर की परीक्षा में आप लोगों का प्रश्न भी पूछता है। तो चलिए किस तरह से प्रश्न पूछता है उसके बारे में जान लेते हैं। जैसे महात्मा गांधी को महात्मा किसने कहा था, यानी किसने उपाधि दी थी महात्मा की, तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने। रविन्द्रनाथ टैगोर याद रखिएगा, रविन्द्रनाथ टैगोर नहीं, रविन्द्रनाथ ठाकुर। महात्मा गांधी का जन्म स्थान क्या है? महात्मा गांधी का जन्म स्थान है पोरबंदर, ठीक है। महात्मा गांधी का रचना कौन सा है? तो महात्मा गांधी के शिक्षा और संस्कृति, जो कि इसी पार्टी से बताए हैं। महात्मा गांधी का पत्नी का क्या नाम था? तो पत्नी का नाम था कस्तूरबा गांधी। कस्तूरबा था, वो बाद में गांधी पड़ गया था।
गांधी जी का माता का क्या नाम था? तो पुतली बाई। गांधी जी द्वारा रचित पुस्तक है तो पुस्तक कौन सा है? तो सत्य के साथ मेरे प्रयोग। शिक्षा और संस्कृति पाठ में किसके विचार प्रस्तुत हैं? तो ये महात्मा गांधी के विचार कहे गए हैं। ये महात्मा गांधी के विचार को कहा गया शिक्षा और संस्कृति में। महात्मा जी को जन्म दिवस के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है अहिंसा दिवस। मैंने आपको पाठ में बताया है, आप लोग सुना भी होगा। तो इस तरह से आप लोगों को क्वेश्चन देता है। इस समय देखिए, हिंद स्वराज के रचनाकार कौन है, यानी हिंद स्वराज की कौन लिखे हैं? तो महात्मा गांधी। इसको बताया है। हरिजन संपादन कौन थे? तो हरिजन के संपादन महात्मा गांधी ही थे। अहिंसा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तब दो अक्टूबर को। भारतीय संस्कृति किसका प्रतीक है? तो ये है भिन्न भिन्न संस्कृति एवं सामंजस्य का। शेक्सपियर किस भाषा की कवि हैं? तो ये हैं अंग्रेजी भाषा के। टॉल्स्टॉय किस देश के साहित्यकार थे? तो वे रूस के थे। आखिर में हम पूछ लेते हैं, महात्मा गांधी की मृत्यु कब हुई थी? तो उन्नीस सौ पचास की हुई थी। तो चलिए हम लोग इतना क्वेश्चन जान लेंगे लिए इन्हीं में से आप लोगों का मैट्रिक की परीक्षा या इंटर की परीक्षा में आएगा, तो आप लोग इस तरह से याद रखिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और हाँ, इस वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और शेयर करना भी ना भूलिएगा। बाय।